Hello kids, today we are going to read some sentences. आज हम कुछ सेंटेंसेस रीड करेंगे related to I sound word. I sound word से रिलेटेड कुछ सेंटेंस रीड करेंगे। First of all look at the picture. आपको पिक्चर में क्या दिख रहा है? यस, एक टिन है। ओके, और इसके ऊपर ये क्या लगी हुई है? ये ढक्कन है। इसको इंग्लिश में हम कहते हैं लिड। क्या बोलते हैं इसे? इसे हम कहते हैं lid. Let's start reading. T H E जहाँ साथ में होता है उसे हम the read करते हैं। द ल ई ड लिड। लिड का मतलब क्या होता है? ढक्कन। लिड। ई is, आई और एस जब भी साथ में होंगे हम उसको इज पढ़ेंगे। ऑन, ऑन, ऑन का मतलब स्विच का ऑन ऑफ नहीं, ऑन मतलब होता है ऊपर। ओके, जब कोई चीज़ किसी के ऊपर होती है तो वहाँ ऑन यूज़ करते हैं। द ट ई न टिन, टिन ये टिन है। Okay, the lid is on the tin. Lid tin के ऊपर है। Okay, repeat it again, the lid is on the tin. Okay, come to the next sentence. अब आप पिक्चर को ध्यान से देखिए। इसमें एक बिन है, डिब्बा है और उसके अंदर से कोई झांक रहा है। यस, ये एक पिग है और अंदर से हमें देख रहा है। तो पिग कहाँ पर है? इस बिन के अंदर है। Let's start reading. The प ई ग पिग, ह ई ड hid, in the ब ई न bin. The pig hid in the bin. Pig का मतलब आप जानते हैं, ये रहा पिग, सुअर। हिड, हिड मतलब होता है छिपना। इन the, इन कहाँ यूज़ होता है? जब कोई चीज़ किसी के अंदर हो। जैसे कि ये पिग बिन के अंदर है तो हम इन यूज़ करेंगे, इन अंदर के लिए यूज़ होता है। द बिन, बिन मतलब ये जो डिब्बा दिख रहा है आपको, ये बिन है, खाली डिब्बा जो है ये, ये बिन होता है। The pig hid in the bin, pig bin के अंदर छिपा हुआ है। Okay, the pig hid in the bin. Okay, come to the next sentence. अब हम नेक्स्ट सेंटेंस रीड करेंगे। Look at the picture. Picture में आपको क्या दिख रहा है? यस, जिप। और क्या दिख रहा है? यस, जिप के ऊपर ये पिन दिख रही है। Let's read the sentence. The P I N pin, is is, on on, the Z I P zip. The pin is on the zip. Pin zip के ऊपर है। हम ऑन वर्ड आया है, ऑन का मतलब अभी मैंने आपको बताया, ऑन मतलब ऊपर, तो पिन जिप के ऊपर है। Repeat it again, the pin is on the zip. The pin is on the zip. Very good. Come to the next. Look at the picture. Picture में आपको क्या दिख रहा है? यस, ये है बिब। बच्चों, जब आप छोटे रहे होंगे तो आपकी मम्मा ने ये आपके गले में बांधा होगा, जिससे कि आप कुछ खाएं तो आपके कपड़े गंदे ना हो, इस बिब के ऊपर गिरे और आपके कपड़े साफ रहें। तो ये होता है बिब। ओके, द ब इ ब बिब इज ब इ ग बिग। बिग मतलब होता है बड़ा। The bib is big. ये बिब बड़ा है, बिब बड़ा है, ये बड़े साइज का है ना, बिब बड़ा है। The bib is big. Very good. Now अब हम सारे सेंटेंसेस को एक बार और रिपीट करेंगे। The lid is on the tin. The pig hid in the bin. The pin is on the zip. The bib is big. Very good kids. इन्हें बार बार रीड करिए, एटलीस्ट थ्री फोर टाइम्स ज़रूर रीड करिए, आपकी रीडिंग स्किल बहुत अच्छी हो जाएगी। Okay, good bye everyone.